Everyone, SSC MTS का एग्जाम चल रहा है, आप सबको पता है 16 जून है आज। और पहली शिफ्ट में कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आए हैं वो मैं आपको अभी जस्ट थोड़ी देर में एनालिसिस करा देता हूँ। और यही क्वेश्चन है जो आपके आने वाली शिफ्ट का बेस बनेंगे और आने वाले एग्जाम का भी एक्चुअली, जैसे CHSL का मेंस होगा अभी और फिर CGL का प्रीलिम्स होना है, आने वाले जितने एग्जाम है, क्योंकि TCS का एक क्वेश्चन बैंक होता है, सारे सारे एग्जाम करा तो TCS ही रहा ना, तो एक क्वेश्चन बैंक है इनका, तो एक ही टॉपिक का निचोड़ निकालते हैं TCS। जिसने TCS की जीके की एनालिसिस की है उसको पता है कि एक टॉपिक का बिल्कुल निचोड़ निकालते हैं TCS वाले, तब तक पीछा नहीं छोड़ते तब तक उसके सारे क्वेश्चन खत्म ना हो जाए। तो ये जो टॉपिक है यहाँ अभी MTS में पूछे जा रहे हैं, इनसे ही रिलेटेड टॉपिक तो आपको आने वाले एग्जाम में पूछे जाएंगे और आने वाली शिफ्ट में जो अभी MTS की चल रही है 20 तारीख तक चलेगी, तो उसमें भी क्वेश्चन देखने को मिलेंगे आपको। तो यहाँ से अब जो आज क्वेश्चन आए फर्स्ट शिफ्ट में वो देख लेते हैं हम। तो शुरुआत करते हैं। और एक और बात बता देता हूँ मैं, अभी 20 तारीख को जून को ये एग्जाम खत्म हो जाएगा MTS का, तो इसकी आंसर की कुछ टाइम बाद ही आ जाएगी। तो हर एक शिफ्ट की एक प्रॉपर एनालिसिस जो आने वाले फ्यूचर एग्जाम से रिलेटेड एक रेलिवेंसी के साथ जो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, वो एक प्रॉपर एनालिसिस मैं इस चैनल पे कराऊंगा। तो आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो और अपने फ्रेंड्स को शेयर भी कर दो, एक रेलिवेंट कंटेंट आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे। तो अभी शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन जो क्या पूछा गया आज, Which state won the first position in Pradhan Mantri Awas Yojana? Pradhan Mantri Awas Yojana से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है, जहां पे ये पूछा गया कि प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन में कौन सी स्टेट ने पहली पोजीशन ली है, तो इसका उत्तर होगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश ने यहाँ पे पहली पोजीशन ली है और उसके अलावा मध्य प्रदेश ने यहाँ पे सेकंड पोजीशन ली थी, उत्तर प्रदेश यहाँ पे फर्स्ट पे रहा है, ये आपको पता होना चाहिए। सबसे लास्ट पोजीशन यहाँ पे किसकी रही है, वो रही है सिक्किम की, जिसने 183 घर ही बनाए ओनली। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत क्या मतलब किया जाता है, मकान बनाए जाते हैं ना, पक्के मकान बना के दिए जाते हैं, तो उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा बने हैं और सिक्किम में सबसे कम बने, तो लास्ट वाला भी पूछा जा सकता है। सिक्किम वैसे छोटी स्टेट है तो ऑब्वियसली आप समझ सकते हैं। सेकंड पे मध्य प्रदेश रहा, ठीक है। और एक और बात, प्रधानमंत्री आवास योजना सेंट्रल स्कीम है, तो सेंट्रल स्कीम से रिलेटेड अभी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ये कब लॉन्च की गई थी। तो प्रधानमंत्री आवास योजना को लॉन्च किया गया था 2015 में, और वो दिन था कब, 25 जून को, 25 जून 2015 में इसको लॉन्च किया गया था, ये भी आपको याद रखना है। एक क्वेश्चन आया था ओलंपिक 1900 से, were held in which country. Olympic जो 1900 में ओलंपिक हुए थे कौन सी कंट्री में होते हैं। अभी कोई एक लड़का बोल रहा था कि ये तो इरेलीवेंट क्वेश्चन है, भाई ये रेलिवेंट क्वेश्चन है, आपको पता होना चाहिए। रेलिवेंसी इस क्वेश्चन की ये है कि देखो पहले जो ओलंपिक्स हुए थे वो कब हुए थे, 1896 में। वो कहाँ पे हुए थे, 1896 में जो ओलंपिक हुए थे वो कहाँ पे हुए थे, वो हुए थे वो हुए थे ग्रीस में, एथेंस में। ये पहले मॉडर्न ओलंपिक्स गेम हुए थे 1896 में। तो क्वेश्चन यहाँ से भी पूछा जा सकता है कि पहले मॉडर्न ओलंपिक गेम्स कब हुए थे, 1896 में। उसके बाद दूसरे वाले कब हुए थे, वो हुए थे 1900 में। और यहाँ की खास बात यह है कि इंडिया ने फर्स्ट टाइम पार्टिसिपेट किया था इसमें 1900 वाले में, इसलिए रेलिवेंट है क्वेश्चन। जिस ओलंपिक में इंडिया ने पार्टिसिपेट किया है वो तो रेलिवेंट होगा ही ना। तो ये 1900 में हुए थे और ये फ्रांस में हुए थे, फ्रांस के कैपिटल पेरिस में हुए थे। तो पेरिस ओलंपिक्स थे 1900, इंडिया ने पहली बार इसमें पार्टिसिपेट किया था। किसने पार्टिसिपेट किया था, वो थे नॉर्मन प्रिचार्ड।
ये भी पूछा जाता है क्वेश्चन में कि पहले जो प्लेयर थे इंडिया की तरफ से जिन्होंने पार्टिसिपेट किया था उनका क्या नाम था? नॉर्मन प्रिचार्ड था उनका नाम, ये भी याद रखना। क्वेश्चन तो और भी कई सारे पूछे जा सकते हैं ओलंपिक से, क्योंकि ओलंपिक टॉपिक इतना इंपॉर्टेंट है। एक क्वेश्चन ये भी बनता है कि इंडिया ने पहला गोल्ड कब जीता था ओलंपिक में? इंडिया ने पहला गोल्ड जीता था 1928 में एम्स्टर्डम ओलंपिक्स में। एम्स्टर्डम ओलंपिक्स में इंडिया ने पहला गोल्ड जीता था हॉकी में, और उसके बाद 1956 तक लगातार गोल्ड जीतता ही रहा था। इंडिया का हॉकी में एक डोमिनेंस रहा था वहाँ पे उस टाइम पे। और आज़ादी के, और पहला इंडिविजुअल मेडल आज़ादी के बाद कब जीता था? वो जीता था उन्नीस सौ बावन में। के डी जाधव का नाम याद रखना आपको, के डी जाधव जो महाराष्ट्र से थे, इन्होंने पहला इंडिविजुअल लेवल पे मेडल जीता था इंडिया की तरफ से 1952 में। तो तीन चार चीज़ें बता दी मैंने आपको। ओलंपिक से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे पूछे जाते हैं, तो इरेलीवेंसी तो यहाँ पे, पे आपको होगी ही नहीं, मतलब आप ये मत सोचना कि इरेलीवेंट क्वेश्चन है। 1900 वाला रेलिवेंट क्वेश्चन था बिल्कुल, क्योंकि इंडिया ने पहली बार इसमें पार्टिसिपेट किया था, तो आपको पता होना चाहिए। और वैसे भी दूसरे ओलंपिक्स थे 1896 के बाद 1900 में दूसरे ओलंपिक्स हुए थे जो पेरिस फ्रांस में हुए थे। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। भारत रत्न 2001 में किसको मिला? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन पूछा हुआ इन्होंने। भारत रत्न 2001 में किसको मिला? ये मिले था बिस, मिला था बिस्मिल्लाह खां को। बिस्मिल्लाह खां और लता मंगेशकर को भी मिला था यहाँ पे, आपको पता होना चाहिए। इन दोनों को कंबाइंड भारत रत्न दिया गया था उस साल में 2001 में, बिस्मिल्लाह खां को और लता मंगेशकर को। बिस्मिल्लाह खां क्या बजाते थे? वो बजाते थे शहनाई, शहनाई वादक थे बिस्मिल्लाह खां, ये भी पता होना चाहिए आपको। ठीक है, तो शहनाई से रिलेटेड है बिस्मिल्लाह खां, लता मंगेशकर, इन दोनों को 2001 में ही भारत रत्न मिला था। तो बिस्मिल्लाह खां के बारे में पता खास बात क्या, जब हमारा देश आज़ाद हुआ था ना, तो प्रधानमंत्री थे जो हमारे उस टाइम पे जवाहरलाल नेहरू, उन्होंने इनको इन्वाइट किया था। जब हमारा पहला फर्स्ट इंडिपेंडेंस डे था, जब वहाँ पे लाल किले पे इन्होंने शहनाई बजाई थी उस टाइम पे, पहले आज़ादी दिवस था जो हमारा 15 अगस्त को। ठीक है, तो बड़े ही लीजेंडरी पर्सनैलिटी है बिस्मिल्लाह खां, नाम याद रखना आपको, शहनाई वादक है ये। ठीक है, उसके अलावा भारत रत्न से रिलेटेड ये क्या आर्ट की फील्ड से है ना दोनों, बिस्मिल्लाह खां, लता मंगेशकर, ये सारे आर्ट की फील्ड से हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि जो पहले म्यूजिशियन थे, जो आर्ट की फील्ड से रिलेटेड थे, पहले म्यूजिशियन इंडिया की तरफ से, वो कौन थे जिनको भारत रत्न मिला था? ये भी इंपॉर्टेंट है। ये है M S Subbulakshmi. M S Subbulakshmi ये पहले म्यूजिशियन थे जिनको भारत रत्न मिला था। वो कब मिला था? 1998 में मिला था। यहाँ से फिर लाइन शुरू हो गई थी आर्टिस्ट को भारत रत्न देने की। जैसे 1998 में एम एस सुब्बालक्ष्मी को मिला भारत रत्न, फिर 1999 में 1999 में ये किसको मिला? पंडित रविशंकर को मिला। पंडित रविशंकर को मिला 1999 में। उसके अलावा फिर भीमसेन जोशी को मिला 2009 में। तो आपको इन चीज, सब चीज़ों का पता होना चाहिए, आइडिया होना चाहिए आपको। ठीक है, तो ये जान लो आप। तो 2001 में अब थोड़ा सा रिवाइज करा देता हूँ मैं आपको, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे ही जा सकते हैं। 1998 में किसको मिला था? वो मिला था एम एस सुब्बालक्ष्मी को, जो पहले म्यूजिशियन थे जिनको भारत रत्न मिला। फिर उनसे अगले ही साल उन्नीस सौ निन्यानवे में पंडित रविशंकर को मिला और भीमसेन जोशी को मिला 2009 में, और 2001 का मैंने आपको बता ही दिया लता मंगेशकर और बिस्मिल्लाह खां को, आपको पता होना चाहिए। और एक और इम्पोर्टेंट है यहाँ पे, सत्यजीत रे का तो नाम सुना ही होगा, लेजेंडरी डायरेक्टर है जो फिल्म मेकिंग करते थे, उनको मिला था 1992 में, ठीक है, क्या मिला था 1992 में भारत रत्न मिला था, 1992, याद रखना आपको, सत्यजीत रे भी। आगे चलते हैं अभी हम, आगे क्या है, आगे है who was the first person to get Padma Vibhushan for Orissa. Orissa से पद्मा विभूषण पाने वाले पहले इंसान कौन थे? वो थे कल केलुचरण महापात्रा। ये इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट तो इसलिए क्योंकि उड़ीसी डांस है ना, ये ओडिसी डांस के माने जाने डांसर रहे हैं कालूचरण महापात्रा, ये तो खास बात है। दूसरी बात, उड़ीसा की स्टेट से पहले पद्म विभूषण पाने वाले भी कौन थे? कालूचरण महापात्रा थे, आपको पता होना चाहिए। और इनको भी जो ये पद्म विभूषण मिला था ना 2000 में मिला था, ये आपको पता होना चाहिए। उड़ीसी डांसर थे। और इनसे रिलेटेड एक और क्वेश्चन पूछा गया था, सी एच एस एल का एग्जाम हुआ था, वहां पे एक क्वेश्चन पूछा गया था इनसे रिलेटेड, तो ये दोबारा भी पूछा जा सकता है कि इन्होंने ग्रुप बनाया था डांसर्स का, उस ग्रुप का क्या नाम था? उस ग्रुप का नाम था सर्जन ग्रुप। क्या नाम था उस ग्रुप का? सर्जन ग्रुप 1993 में बनाया था, अपनी वाइफ और अपने बेटे के साथ मिलकर बनाया था यह ग्रुप सर्जन ग्रुप 1993 में। तो इनसे रिलेटेड ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। ओडिसी डांस से रिलेटेड एक और बहुत बड़ी पर्सनैलिटी है जिनका नाम है सोनल मानसिंह। सोनल मानसिंह कौन से डांस से रिलेटेड है? ये है ओडिसी डांस से रिलेटेड। और आज की शिफ्ट में एक और क्लासिकल डांस से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया, भारतनाट्यम कौन सी स्टेट से रिलेटेड है? तो भारतनाट्यम कौन सी स्टेट से रिलेटेड है? तमिलनाडु से रिलेटेड है, ये आपको पता ही होगा, बिल्कुल नॉर्मल क्वेश्चन है। आठ क्लासिकल डांस है इंडिया में, भारतनाट्यम तमिलनाडु से रिलेटेड है। ओडिसी की बात हम कर ही रहे हैं, कालूचरण महापात्रा बड़ी लेजेंडरी पर्सनैलिटी है ओडिसी डांस से रिलेटेड। पद्मा विभूषण पालने वाले पहले उड़ीसा से ये पर्सनैलिटी रहे हैं कालूचरण महापात्रा। सोनल मानसिंह के बारे में भी मैंने आपको बता दिया। भगत सिंह के साथ किसको फांसी मिली थी, यह भी क्वेश्चन पूछा हुआ आपके पास। भगत सिंह के साथ किसको फांसी मिली? भगत सिंह के साथ मिलकर सुखदेव और राजगुरु तीनों को फांसी मिली थी एक साथ, भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु, ठीक है। और कब मिली थी ये? ये मिली तेईस मार्च 1931 को फांसी दी गई थी इनको, ठीक है, तेईस मार्च 1931 को, क्योंकि इन्होंने जॉन सैंडर्स नाम का एक जो अंग्रेज अधिकारी था उसकी हत्या कर दी थी, क्योंकि जॉन सैंडर्स वही था जिसने लाला लाजपत राय के ऊपर लाठियां बरसाई थी। तो उन्होंने उस रोष में तेईस मार्च 1931 को इनको फांसी दी गई थी और इन तीनों ने मिलकर जॉन सैंडर्स की क्या कर दी थी, हत्या कर दी थी। आगे चलते हैं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा हुआ, बड़ा अलग क्वेश्चन पूछा हुआ। सिकंदर लोदी को, what was the original name of Sikandar Lodi? जो लोदी डायनेस्टी से सिकंदर लोदी थे उनका ओरिजिनल नाम क्या था? उनका ओरिजिनल नाम था निजाम खान, याद रखना आपको। ये क्वेश्चन पता है, एक एग्जाम हुआ था एनबीई, ठीक है, तो एनबीई का एग्जाम हुआ था, उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। अब किसी ने प्रीवियस ईयर सारे एग्जाम के एनालिसिस कर रखी है वो तो इस क्वेश्चन को करा देगा, अदरवाइज आपने कहीं से जीके पढ़ी है तो मे भी उसने स्किप कर दिया होगा, ये क्वेश्चन नहीं बताया होगा, इसलिए आपका एग्जाम में रह गया होगा ये। तो थोड़ा सा चीज़ों को ध्यान से देखना जरूरी है। तो सिकंदर लोधी का जो ओरिजिनल नाम था वो क्या था, वो नाम था इनका निजाम खान। ऐसे ही और भी कुछ नाम पूछे जा सकते हैं आपसे, जैसे शेरशाह सूरी का, जो शेरशाह सूरी थे उनका क्या था ओरिजिनल नाम, उनका नाम था फारिद खान। क्या नाम था? फारिद खान ओरिजिनल नाम था शेरशाह सूरी का। उसके अलावा मोहम्मद बिन तुगलक, इनका ओरिजिनल नाम क्या था? इनका ओरिजिनल नाम था जोना खान। तो ये भी पूछे जा सकते हैं आपसे। इस शिफ्ट में तो पूछा सिकंदर लोधी का जो निजाम खान था, ऐसे ही आगे शेरशाह सूरी का पूछा जा सकता फारिद खान, और मोहम्मद बिन तुगलक का क्या है, जोना खान, ये पता होना चाहिए आपको। सिकंदर लोधी के बारे में खास बात क्या है कि इन्होंने जो आगरा शहर है ना, आगरा सिटी, इसको एस्टेब्लिश किया था 1504 में, और उसके बाद 1506 में इन्होंने क्या किया, दिल्ली से आगरा क्या कर दिया, कैपिटल शिफ्ट कर दिया था। ये इंपॉर्टेंट बात है इनसे रिलेटेड। सिकंदर लोधी ने 1504 में आगरा शहर की स्थापना की थी और 1506 में ही दिल्ली से आगरा को कैपिटल को शिफ्ट कर दिया था। निजाम खान इनका ओरिजिनल नाम था, ये पूछा हुआ आज की शिफ्ट में। आगे चलते हैं अभी। Bihu is the harvest festival of which state. Bihu कौन सी स्टेट का एक हार्वेस्ट फेस्टिवल है? हार्वेस्ट फेस्टिवल मतलब कौन सा, जो फसल की कटाई, कटाई के टाइम होता है। बिहू कौन सी स्टेट का है? ये आसाम का। इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया, इससे रिलेटेड आगे भी पूछा जा सकता है, पूछा भी हुआ एग्जाम में कि बिहू की साल में 3 बार सेलिब्रेट किया जाता है बिहू फेस्टिवल। एक तो होता है जनवरी में, एक होता है अप्रैल में, और एक होता है अक्टूबर में। तो जनवरी में होता है उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं माघ बिहू। जो अप्रैल में होता है उसको क्या बोलते हैं, अप्रैल वाले को बोलते हैं बुहाग बिहू। और जो अक्टूबर में होता है उसको क्या बोलते हैं, काटी बिहू। तो तीन टाइप का बिहू होता है, माघ बिहू जनवरी में होता है, अप्रैल में होता है बुहाग बिहू, और अक्टूबर में क्या होता है, काटी बिहू। ये आपको पता होना चाहिए। ये तीनों भी पूछे जाते हैं कि जनवरी वाला माघ बिहू होता है, अप्रैल वाला बुहाग बिहू होता है, और अक्टूबर वाला काटी बिहू होता है। आसाम से रिलेटेड हार्वेस्ट फेस्टिवल आपको पता होना चाहिए, ठीक है। आगे चलते हैं। Which disease is caused by protein deficiency, ये सवाल भी पूछा हुआ था। प्रोटीन की डेफिशिएंसी की वजह से कौन सा डिजीज होता है, वो होता है क्वाशियोरकोर डिजीज। ये हड्डियां कमजोर हो जाती है, वही वाला डिजीज है क्वाशियोरकोर डिजीज, प्रोटीन की डेफिशिएंसी से होता है। ये सवाल पूछा हुआ है। और भी कुछ डेफिशिएंसी रिलेटेड डिजीज आपसे पूछे जा सकते हैं जो मैं आपको बता देता हूँ अभी, जैसे विटामिन डी। विटामिन डी की डेफिशिएंसी से क्या होता है, रिकेट्स। क्या होता है, रिकेट्स नाम का डिजीज होता है। आयोडीन की डेफिशिएंसी से कौन सा होता है, गोइटर, ये गले में होता है। उसके अलावा विटामिन ए की डेफिशिएंसी से कौन सा होता है, एक बड़ा ही पॉपुलर नाम है जीरो जीरोप्थैल्मिया ये होता है आंखों से रिलेटेड बीमारी है ये जीरोप्थैल्मिया, तो विटामिन ए की डेफिशिएंसी से होता है। आयोडीन की डेफिशिएंसी से गोइटर और विटामिन डी की उससे रिकेट्स होता है। क्वाशिरकोर आपके एग्जाम में पूछा हुआ, आगे ये भी पूछे जा सकते हैं। उसके अलावा इंडिया और श्रीलंका कौन सी स्टेट के द्वारा सेपरेट किए जाते हैं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल पूछा हुआ भाई। इंडिया और श्रीलंका कौन सी स्टेट के द्वारा सेपरेट किए जाते हैं, इसका नाम है पाक स्ट्रेट, ये सवाल पूछा हुआ था। अब स्ट्रेट से रिलेटेड सवाल पूछ रहे हैं तो आपकी नेक्स्ट शिफ्ट में या आगे वाले एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है कि सुंडा स्ट्रेट एक बड़ी इंपॉर्टेंट स्ट्रेट है, सुंडा स्ट्रेट। तो सुंडा स्ट्रेट किसको डिफ्रेंशिएट करती है, ये करती है इंडियन ओशियन को एंड जावा सी का, ये इन दोनों को सेपरेट करती है। पूछा जा सकता है कि सुंडा स्ट्रेट कौन सी इंडियन ओशियन और जावा सी को सेपरेट करती है। उसके अलावा एक और स्ट्रेट बड़ी इंपॉर्टेंट है जो पूछी जाती है, बेरिंग स्ट्रेट। बेरिंग स्ट्रेट क्या करती है, बेरिंग स्ट्रेट करती है आर्कटिक ओशियन को और पैसिफिक ओशियन को। आर्कटिक ओशियन और पैसिफिक ओशियन दोनों को सेपरेट करती है, मतलब एक हिसाब से क्या करती है, एशिया और नॉर्थ अमेरिका को सेपरेट करती है। ये दो और बता दी मैंने, सुंडा और बेरिंग। एक और strait of Gibraltar, strait of Gibraltar किससे रिलेटेड है, strait of Gibraltar Atlantic ocean से रिलेटेड है और बीच में एक मेडिटेरियन सी आता है, इसको रिलेट कर, इस मैप में देखोगे ना आप, अटलांटिक ओशियन और मेडिटेरियन सी का एक बीच में नैरो सा रास्ता है, उन दोनों को सेपरेट करती है। तो ये तीन स्टेट हो गए, याद रखनी है आपको। पाक स्ट्रेट तो मैंने बता ही दिया, आज के एग्जाम में पूछा हुआ, इंडिया और श्रीलंका को अलग करती है। ऐसे ही सुंडा स्ट्रेट किसको अलग करती है, इंडियन ओशियन और जावा सी को। बेरिंग स्ट्रेट किसको अलग करती है, आर्कटिक ओशियन और पैसिफिक ओशियन, या फिर एशिया महाद्वीप को और नॉर्थ अमेरिका कंटिनेंट को। स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्टर किसको अलग करती है, ये करती है अटलांटिक ओशियन को और मेडिटेरियन सी को। ये भी आपको पता होना चाहिए, अटलांटिक ओशियन और मेडिटेरियन सी आपको पता होना चाहिए। ये सेपरेशन हो गया। ऐसी कुछ बाउंड्री है जो हमारे देश की है, जैसे इंडिया और पाकिस्तान के साथ क्या है, रेड क्लिफ है। इंडिया और चाइना के बीच में क्या, मैकमोहन, तो रेड क्लिफ इंडिया और पाकिस्तान के बीच में हो गया, और चाइना के बीच में क्या हो गया, इंडिया और चाइना के बीच में मैकमोहन हो गया। तो ये आपको पता है। आगे चलते हैं। अभी एक सवाल और पूछा गया था, आउटर हिमालय को क्या बोलते हैं, आउटर हिमालय को बोलते हैं शिवालिक। देखो हिमालय की तीन पैरेलल रेंज होती है, एक ठीक है, तीन पैरेलल रेंज है, तो सबसे ऊपर वाली रेंज है, पहले वाली रेंज है, उनको बोलते हैं ग्रेटर हिमालय। क्या बोलते हैं, एक सेकंड, क्या बोलते हैं, ग्रेटर हिमालय, जो पहली रेंज है। दूसरे वाली रेंज को क्या बोलते हैं, मिडल या लेसर, और तीसरे वाली क्या होगी, बिल्कुल आउटर। तो पहले वाली जो ग्रेटर हिमालय है ना, इसको पता क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है हिमाद्री। जो दूसरे वाली बच गई उसको क्या बोलते हैं? हिमाचल। और तीसरे वाली बच गई उसको क्या बोलते हैं? शिवालिक। तो शिवालिक से रिलेटेड सवाल पूछा हुआ था आज, ठीक है, कि आउटर हिमालय के जो आउटर हिमालय है उसको क्या बोला जाता है? शिवालिक बोला जाता है। आगे ये भी पूछा जा सकता है कि सबसे ग्रेटर हिमालय को क्या बोलते हैं? हिमाद्री, ये भी पूछा जा सकता है। मिडिल को क्या बोलते हैं? हिमाचल। तो तीनों की सीक्वेंस याद रखनी है आपको, हिमाद्री, हिमाचल, शिवालिक, हिमाद्री, हिमाचल, शिवालिक, ये तीनों याद रखने हैं आपको। आगे चलते हैं, हाई कोर्ट से रिलेटेड सवाल पूछा गया आज, रिट से रिलेटेड एक्चुअल में सवाल पूछा गया कि हाई कोर्ट है ना जो रिट इश्यू करती है, रिट क्या होती है? पांच रिट होती है, ठीक है, पांच रिट दी गई है, स्पेशल पावर दी गई है कोर्ट को, तो पांच रिट इश्यू करती है हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट दोनों। तो हाई कोर्ट कौन सा आर्टिकल के तहत रिट इश्यू करती है? ये होता है आर्टिकल 226। अगर सुप्रीम कोर्ट पूछा गया है तो होता आर्टिकल 32। तो दोनों याद रखना है आपको, सुप्रीम कोर्ट का आर्टिकल 32 और हाई कोर्ट का आर्टिकल 226, ये दोनों आपको पता होना चाहिए, ठीक है। रिट कितनी होती है? और पांच रिट होती है जो इश्यू की जाती हैं। आगे चलते हैं अभी, आगे क्या, फ्रूट राइपनिंग, जो फल होते हैं, फलों को पकाने के लिए कौन सा केमिकल यूज होता है? Which chemical is used for ripening of fruits? Ethylene. Ethylene नाम की एक गैस है, ये नेचुरल हार्मोन भी होता है, प्लांट्स हार्मोन ये इथाइलिन। तो ये फ्रूट्स को राइपनिंग में फलों को पकाने के लिए यूज होता है, ये आपको पता होना चाहिए। ये सवाल पूछा भी गया था आज, तो केमिकल से रिलेटेड सवाल पूछ लिए जाते हैं, थोड़ा सा रिवाइज कर लेना आप। व्हीटमैन कप, अब स्पोर्ट्स से रिलेटेड ये कप तो पूछे ही जाते हैं, आज पूछा गया व्हीटमैन कप। व्हीटमैन कप कौन से खेल से रिलेटेड है? व्हीटमैन कप है लॉन टेनिस से रिलेटेड, टेनिस से रिलेटेड गेम है व्हीटमैन कप, ठीक है। तो और भी कई सारे कप हैं, व्हीटमैन कप तो आज पूछ लिया, और भी कई सारे कप है, जैसे टेनिस से रिलेटेड एक कप है डेविस कप, ये पूछ लिया जाता है, या यू थांट कप है एक टेनिस से रिलेटेड, तो ये भी क्या पता नेक्स्ट वीक में आपको डेविस कप मिल जाए या यू थांट कप मिल जाए, ये दोनों ही किससे रिलेटेड है? ये दोनों टेनिस से रिलेटेड है। और भी जैसे गोल्फ से रिलेटेड एक बहुत बड़ा पॉपुलर वो है, हम्म, गोल्फ से रिलेटेड क्या है? राइडर कप। राइडर कप बड़ा ही पॉपुलर है गोल्फ से रिलेटेड, कौन सा है? Ryder cup. ऐसे ही पोलो का गेम होता है ना, पोलो से रिलेटेड एक बड़ा इंपॉर्टेंट कप है, क्या नाम है उसका? इजरा कप, ये भी पूछा जा सकता है आपसे। ऐसे ही हॉकी से रिलेटेड दो तीन कप बता देता हूँ मैं आपको, जैसे Aga Khan cup, Aga Khan cup, Binghamton cup भी हॉकी हॉकी से रिलेटेड है, ठीक है। उसके अलावा बैडमिंटन के भी कई कप हैं। बैडमिंटन का कौन सा है? जैसे सुदीरमन कप हो, होता है बैडमिंटन से रिलेटेड, सुदीरमन कप होता है। चड्डा कप भी सुना होगा आपने, बुच सुदीरमन कप, चड्डा कप सुना होगा। थॉमस और उबर कप तो सुने ही होंगे, एक मैन का होता है, एक वीमेन का होता है, तो ये भी पूछे जा सकते हैं आपके आने वाली शिफ्ट में। फुटबॉल से रिलेटेड देख लो, अब फुटबॉल से रिलेटेड एक और होता है, जैसे डूरंड कप होता है फुटबॉल से रिलेटेड, डूरंड कप, रोवर कप दोनों इंपॉर्टेंट है, दोनों पूछे जाते हैं, बार बार पूछे जाते हैं डूरंड कप और रोवर कप को। इसके अलावा संतोष ट्रॉफी तो इंडिया की है फुटबॉल की, ये पता होना चाहिए। सीजर कप होता है। इतने सारे रिवाइज कराते करा दिए मैंने, कोई ना कोई तो आएगा ही आएगा। जैसे क्रिकेट का एक गेम होता है ब्रिज, ब्रिज के बारे में बताता हूँ मैं आपको। ब्रिज नाम का गेम होता है एक, तो उससे रिलेटेड एक ट्रॉफी होती है जिसको बोलते हैं होलकर ट्रॉफी। ब्रिज से रिलेटेड एक गेम, ब्रिज गेम होता है, उससे रिलेटेड एक ट्रॉफी होती है होलकर ट्रॉफी, तो ये भी याद रखना आपको होलकर ट्रॉफी। उसके अलावा क्रिकेट के मैं बता देता हूँ आपको, क्रिकेट का बहुत ही पॉपुलर है रणजी ट्रॉफी, उसके अलावा देवधर ट्रॉफी है, दुलीप ट्रॉफी है, ईरानी ट्रॉफी है, चारों ट्रॉफी याद रखनी है आपको क्रिकेट की। Ranji trophy, Duleep trophy, Irani trophy और क्या बोलते हैं देवधर ट्रॉफी। तो इतने सारे मैंने बता दिए। अभी आज व्हिटमैन कप पूछा गया टेनिस का, आगे और ये भी पूछे जा सकते हैं। और एक बार और रिवाइज करा देता हूँ आपको। देखो टेनिस से रिलेटेड व्हिटमैन कप आज पूछा गया, टेनिस से रिलेटेड दो तीन कप और होते हैं जैसे डेविस कप, यूथांट कप, ये भी पूछा जा सकता है। ऐसे ही हॉकी से रिलेटेड दो तीन कप मैं बता देता हूँ, आगा खां कप, बीट, बीटन कप, ये दो हो गए हमारे। उसके अलावा गोल्फ से रिलेटेड एक बड़ा इंपॉर्टेंट कप है राइडर कप, ये आपको आपसे पूछा जा सकता है। पोलो के गेम से रिलेटेड एक बड़ा इंपॉर्टेंट कप है इजरा कप, ये पूछा जा सकता है। बैडमिंटन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट कप है भाई, बार बार पूछे जाते हैं। सुदीरमन कप पूछा जाता है, Chadha cup, Thomas cup, Uber cup. Sudirman cup, Chadha cup, Thomas cup, Uber cup, ये पूछे जाते हैं। फुटबॉल के तो डूरंड और रोवर तो बड़े इंपॉर्टेंट है, बार बार पता नहीं कितने एग्जाम में पूछे गए हैं डूरंड कप और रोवर कप फुटबॉल के। संतोष ट्रॉफी फुटबॉल की इंडिया की ही है, सीजर कप भी फुटबॉल का है, ये भी पता होना चाहिए। एक गेम होता है ब्रिज, ब्रिज की एक ये सिंगल ट्रॉफी है जो आपको याद रखनी है, होलकर ट्रॉफी पूछी जा सकती है नेक्स्ट शिफ्ट में। उसके अलावा क्रिकेट के मैंने आपको बता दिए, Ranji trophy, Deodhar trophy, Irani trophy, Duleep trophy, चारों आपको याद रखने हैं। एशेज होता है, जैसे इंडिया और इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच में बड़ी इंपॉर्टेंट टेस्ट सीरीज होती है एशेज, तो वो भी पूछ लिया जाता है। आगे चलते हैं, अभी टाइम वेस्ट ना करते हुए आगे चलते हैं। प्लेटलेट्स होते हैं ना, जो ब्लड प्लेटलेट्स, उनको एक और नाम से जाना जाता है, वो नाम क्या होता है ये बता दो आप। ये नाम होता है थ्रोम्बोकाइट्स। तो प्लेटलेट्स का एक अलग से नाम होता है, वो क्या नाम है, थ्रोम्बोकाइट्स, ये पता होना चाहिए आपको। ऐसे ही रेड ब्लड सेल होती है और वाइट ब्लड सेल होती है, इनके भी अलग अलग नाम होते हैं, वो और पूछे जा सकते हैं। अभी इसमें तो प्लेटलेट्स पूछ लिया, थ्रोम्बोकाइट्स, रेड ब्लड सेल पूछ लिया तो उसका क्या नाम होता है, उसका नाम होता है इरिथ्रोकाइट्स। ऐसे ही व्हाइट ब्लड सेल्स का जो नाम होता है वो क्या होता है, ल्यूकोसाइट्स, ल्यूकोकाइट्स, ठीक है। तो तीनों याद रखने आपको। प्लेटलेट्स तो पूछ ही लिया, आज थ्रोम्बोकाइट्स होता है। रेड ब्लड सेल्स का पूछा जा सकता है आगे कि इरेथ्रोकाइट्स, व्हाइट ब्लड सेल्स का पूछा जा सकता है ल्यूकोकाइट्स, ये आपको पता होना चाहिए। आगे चलते हैं। One November is state day of how many states, कितनी स्टेट ऐसी है इंडिया में जो एक नवंबर को अपना स्टेट डे सेलिब्रेट करती हैं। अब देखो स्टेट्स का पूछा गया था ओनली तो सेवन स्टेट्स होंगी, और अगर यहाँ पे यूनियन टेरिटरी भी डाल दिया तो दो यूनियन टेरिटरी भी है, तो तब होगा नौ, और ओनली स्टेट पूछा गया तो तब होगा सात। तो सात ऐसी स्टेट है जो क्या करती है, एक नवंबर को अपना फॉर्मेशन डे सेलिब्रेट करती हैं। तो एक वो सात स्टेट कौन सी है, जैसे मैं गुच्छे में बताता हूँ, जैसे पंजाब और हरियाणा हो गई, पंजाब और हरियाणा को एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को अलग किया गया था, तो पंजाब और हरियाणा होगी। तीन साउथ की, साउथ की स्टेट होगी हमारे पास, वो तीन स्टेट कौन सी हैं, वो होगी आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और केरला। ये तीन स्टेट का गुच्छा एक हो गया, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरला का, तीन ही होगी। दो स्टेट का गुच्छा एक हो गया, छत्तीसगढ़ एंड मध्य प्रदेश। आपको पता है ना छत्तीसगढ़ को मध्य प्रदेश से निकाला गया, तो ऐसे ही हरियाणा को पंजाब से निकाला गया, तो दो गुच्छे तो ये हो गए पंजाब हरियाणा के, छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश के। ऐसे ही तीन गुच्छ, तीनों का एक गुच्छा ये हो गया आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरला। तो इन तीनों के ही जो स्टेट फॉर्मेशन डे होता है वो एक नवंबर होता है, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। उसके अलावा दो यूनियन टेरिटरी भी है, वो क्या है, लक्षद्वीप और पुदुचेरी। लक्षद्वीप और पुदुचेरी उनका भी एक नवंबर होता है, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। आगे चलते हैं। Article, which article is related to up related to uphold and protect the sovereignty, unity and integrity of India. Actual में ये uphold and protect the sovereignty, unity and integrity of India, ये क्या है, फंडामेंटल ड्यूटी है हमारी, ठीक है। हमारी टोटल फंड, ग्यारह फंडामेंटल ड्यूटी है। वो फंडामेंटल ड्यूटीज कौन से आर्टिकल में रखी गई है, आर्टिकल 51 ए में रखी गई है। तो इसलिए आर्टिकल 51 ए से रिलेटेड क्वेश्चन आया था कि sovereignty, unity and integrity of India को अपहोल्ड करना, प्रोटेक्ट करना है, ये कौन से आर्टिकल में है, तो आर्टिकल 51 ए में है। एक्चुअल में इसमें भी कई पार्ट होते हैं, 51 ए में जैसे ए बी सी डी ऐसे कई सारे पार्ट हैं। तो ये भी पूछा गया होगा, क्या पता, मैं एग्जाम में तो नहीं था, पर ये भी पूछा जा सकता, कई बार पूछा जाता है कि कौन सा पार्ट है, जैसे 51 ए, 51 बी, 51 सी डी। तो आपको ये दस ग्यारह, ग्यारह फंडामेंटल ड्यूटी है, तो इन पार्ट्स को ऐसे एक बार रिवाइज करके चला जाना है। इसमें जो पूछा गया है, क्या पता नेक्स्ट वाली में दूसरा पूछ लिया जाए। फंडामेंटल ड्यूटीज के ग्यारह के ग्यारह, ग्यारह इन पार्ट्स को आप रिवाइज करके जाना नेक्स्ट शिफ्ट में, और आने वाले नेक्स्ट एग्जाम में भी देख के जाना, बिल्कुल पिन पॉइंटेड थोड़ा डिटेल में पूछ लेते हैं टीसीएस वाले ये सब, ठीक है। बिल्कुल 51 ए से ही नहीं, इसके अंदर जाके इन पार्ट से भी पूछा जाता है सवाल, तो देखना आपको। कैपिटल पूछी गई थी भूटान की, ये तो थिम्पू होता है, भूटान की कैपिटल क्या थिम्पू है, हमारी पड़ोसी कंट्री है तो उसकी कैपिटल तो याद रखनी चाहिए आपको। भूटान की क्या थिम्पू है। ऐसे ही हमारी और भी कोई पड़ोसी कंट्री है, जैसे अफगानिस्तान की काबुल होगी कैपिटल, चाइना की क्या, चाइना की बीजिंग हो गई, म्यांमार की एक बड़ी इंपॉर्टेंट कैपिटल है, वो याद रखना आपको। कई बार उसमें न्यापीदाव, ये इंपॉर्टेंट है, इस म्यांमार में कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं, तो न्यापीदाव इसकी क्या है, कैपिटल है। उसके अलावा नेपाल की क्या, काठमांडू है, आपको पता है। आगे चलते हैं। B R Ambedkar, B R Ambedkar थे जो संविधान के निर्माता, हमारे architect of the Indian constitution B R Ambedkar. तो बी आर अंबेडकर कौन सी कम्युनिटी से आते हैं? बी आर अंबेडकर आते थे महार कम्युनिटी से, ठीक है। तो याद रखना आपको, महार कम्युनिटी से बी आर अंबेडकर आते हैं, ये आज सवाल पूछा गया है। और एक किताब भी पूछी गई है, रिवर ऑफ स्मोक नाम की एक किताब पूछी गई है। ये किताब किसने लिखी है? अमिताभ घोष ने लिखी है। अमिताभ घोष नाम बड़ा इंपॉर्टेंट है इंडियन लिटरेचर में देखा जाए तो। क्यों? क्योंकि अमिताभ घोष पहले वो थे इंग्लिश इंग्लिश राइटर थे जिनको 2018 में क्या मिला था? ज्ञानपीठ अवार्ड मिला था। ज्ञानपीठ अवार्ड इंडिया का सबसे हाईएस्ट लिटरेरी अवार्ड है, साहित्य में सबसे बड़ा अवार्ड था ज्ञानपीठ अवार्ड, जो 1961 में बना था। और इंग्लिश में इंग्लिश में ये पहली बार किसी ऑथर को मिला ज्ञानपीठ अवार्ड, तो वो कौन है? पहले इंडियन ऑथर अमिताभ घोष है। और इनकी नोवेल रिवर ऑफ स्मोक बहुत ही पॉपुलर है, तो ये रिवर ऑफ स्मोक इन, इन्होंने लिखी है। इसके अलावा इनकी तीन चार नोवेल और हैं, बड़े इंपॉर्टेंट ऑथर है, तो वो भी पूछी जा सकती है। रिवर ऑफ स्मोक पूछ ली, उसके अलावा और भी पूछा जा सकता है, जैसे सी ऑफ पॉपीज भी एक इनकी बहुत ही इंपॉर्टेंट नोवेल है। ऐसे ही फ्लड ऑफ फायर, ये तीनों नो, नोवेल है ना, जो रिवर ऑफ स्मोक है, sea of poppies, flood of fire, ये तीनों एक सीरीज है, तीनों नोवेल की एक सीरीज है, ठीक है। तो तीनों नोवेल पूछी जाती है बार बार, river of smoke, sea of poppies और फ्लड ऑफ फायर। इनकी एक और बड़ी इंपॉर्टेंट नोवेल है द हंग्री टाइड, तो ये भी पूछी जा सकती है। क्या पता आगे वाले एग्जाम में पूछ ली जाए, सीजीएल प्रीलिम्स में पूछ ली जाए, सीएचएसएल मेंस में पूछ ली जाए, तो आपको ये चीज़ें देखनी है। मैंने आपको बार बार बताया कि टीसीएस है ना, जो टीसीएस एक टॉपिक जब पकड़ लेता है तो उसका निचोड़ निकाल के छोड़ता है। कोई भी एक टॉपिक उठा लो, अगर क्लासिकल डांस उठा लिए ना इन्होंने, तो इतना डिटेल में पूछ लेंगे ना कई बार तो कि आपको पता भी नहीं चलता। तो एक टॉपिक जब ये पूछ रहे हैं एमटीएस में, तो यही टॉपिक बार बार आने वाले सीजीएल में के एग्जाम में या बहुत सारे एग्जाम में रिपीट होने वाले हैं। तो आप एक बार जो भी टॉपिक करो उसको अच्छे से करना। अब अमिताभ घोष की चार बुक मैंने बता दी है, देख लेना आप, कहीं ना कहीं दूसरे एग्जाम में देखने को मिलेगा। Sea of poppies, flood of fire, the hungry tide tide, ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए। तो आज के एग्जाम में काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल पूछे गए हैं और ये एनालिसिस करना बहुत जरूरी है, क्योंकि आने वाले एग्जाम का ये बेस तैयार कर रहा है। ये एग्जाम क्या बेस तैयार कर रहा है, जो एमटीएस का एग्जाम अभी चल रहा है, आने वाली शिफ्ट में भी इनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं और आने वाले एग्जाम में तो पूछे ही जाएंगे। तो आप देख लो अच्छे से एक बार इन क्वेश्चंस को। और एक और बात बता देता हूँ, अभी आंसर की आएगी जब एमटीएस का एग्जाम खत्म होने के बाद, तो मैं सारी शिफ्ट की एक प्रॉपर अच्छे से एनालिसिस कराऊंगा। एक टॉपिक से रिलेटेड जो आंसर है वो तो आप देख ही सकते हो खुद भी, लेकिन उससे रिलेटेड आने वाले एग्जाम में जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन हो सकते हैं ना, वो मैं आपको साथ साथ बताऊंगा बहुत अच्छे से। तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लो और कंटेंट आपको बिल्कुल यहाँ पे रेलिवेंट मिलेगा, आपकी एग्जाम में काफ़ी मदद मिलेगी अगर आप यहाँ पे इस चैनल को फॉलो करो, करोगे तो। तो अपने दोस्तों को भी शेयर करो इस चैनल को। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ध्यान रखें। Bye bye everyone, take care.